हेलो बच्चों, आज हमारा क्वेश्चन है the least number which when divided by twelve sixteen and eighteen leaves remainder five leaves five as a remainder in each case find the number. भाई क्या बोल रहा, फाइंड द लीस्ट नंबर. हमें एक छोटा नंबर फाइंड आउट करना है, लीस्ट नंबर फाइंड आउट करना, जिसे मैं ट्वेल्व सिक्सटीन और एटीन से डिवाइड करूँ तो प्रत्येक में कितना फाइव हमारा क्या रह जाए, रिमाइंडर रह जाए। मतलब अगर मैं उसे ट्वेल्व से भी करूँ, सिक्सटीन से भी करूँ, एटीन से अगर उसको डिवाइड करूँ तो उसमें कितना रिमाइंडर रहेगा, leave five as a remainder each case. तो सबसे पहले हमें क्या लिस्ट नंबर, तो हमें सबसे पहले इनका क्या निकालना है, एलसीएम निकालेंगे। अगर मैं ट्वेल्व सिक्सटीन, क्योंकि लीस्ट नंबर की बात करें तो हमें क्या निकालना, लीस्ट कॉमन फैक्टर निकालना, एलसीएम लीस्ट मल्टीपल, ओके। तो एटीन का क्या निकालना, एलसीएम निकाल देंगे। देखो टू से जाएगा, टू सिक्स जा ट्वेल्व, टू एट जा सिक्सटीन, टू नाइन जा एटीन। फिर अगेन टू से आएगा, टू थ्री जा सिक्स, टू फोर जा एट और नाइन में टू की टेबल जाती नहीं है। फिर अगेन टू से देंगे, थ्री में टू की टेबल जाती नहीं, टू टू जा फोर और नाइन में भी नहीं जाती है। फिर अगेन टू से देंगे, थ्री में नहीं जाती, टू वन जा टू और नाइन। अब थ्री से, थ्री वन जा थ्री ये और यहाँ थ्री थ्री जा नाइन। अगेन फिर थ्री से वन वन, अब वन। अब हम देखेंगे LCM, L C M least common multiple. देखो मल्टीप्लाई करेंगे, two multiply two multiply two multiply two, four time है, वन टू थ्री फोर टाइम है, इंटू थ्री मल्टीप्लाई थ्री। अब देखो टू टू जो फोर, इनको मल्टीप्लाई फोर हो जाएगा, फोर टू जो एट, एट टू जा टू टू जो फोर, फोर टू जो एट, एट टू जा सिक्सटीन, into three into three. देखो सिक्सटीन थ्री जा कितना होता, फोर्टी एट होता, forty three into three, three eight जा ट्वेंटी फोर कैरी टू, थ्री फोर जा ट्वेल्व और टू फोर्टीन, वन फोर्टी फोर। लेकिन ये वो नंबर है जो तीनों में पूरा पूरा डिवाइड होता है। भाई ये तो इसका क्या आता है, लीस्ट कॉमन मल्टीपल है, मतलब तीनों के टेबल में इतना आता है। भाई अगर मैं ट्वेल्व को भी इससे डिवाइड करूँ तो पूरा पूरा जाएगा, सिक्सटीन से भी पूरा पूरा जाएगा, एटीन से भी पूरा पूरा जाएगा, क्योंकि ये वो नंबर है जिनमें तीनों का डिवाइड जाता है, लीस्ट कॉमन मल्टीपल है, ओके। लेकिन हमें तो फाइव रिमाइंडर चाहिए इसमें, ईच केस में, इसमें क्या करेंगे हम फाइव प्लस कर देंगे, तो ये वन फोर्टी नाइन वो नंबर हमारा क्या होगा, वन फोर्टी नाइन, क्योंकि वन फोर्टी फोर वो नंबर है, ये तो हमारा क्या निकालना, एलसीएम निकालना, तीनों से डिवाइड होगा, कंप्लीट डिवाइड होगा। लेकिन अगर मैं इसमें फाइव प्लस कर देंगे वन फोर्टी नाइन, तो ये तीनों से डिवाइड नहीं होगा, इसमें रिमाइंडर कितना बचेगा, फाइव इसमें रिमाइंडर बचेगा, ओके।